हम आशा कर सकते हैं ओस गिरेगी इस पारी में जैसे जैसे राद बढ़ेगी ये पिच बहुत सॉलिड दिख रही है इसके उपर हाड रोलर चलाया गया है गेंद बाजों को इस डेड ट्रैक पर विकेट लेने के लिए बहुत महनत करनी पड़ेगी और ये हेड्स है कप्तान ने बॉलिंग करने का निर्णे लिया है चलिए अमपायर के पीछे दोनों टीमों ने बाउंडरी रोप को पार किया और मैच शुरू होने के साथ दर्शकों का भारी शोर बल्ले बास के हातों में खुजली हो रही है इस पावर प्ले का भरपूर पायदा लेने के लिए बल्ले बास बड़े शॉट खेलने के लिए थोड़ा कतराते हुए कोई रन नहीं इस गेन पर फिल्डर्स का पूरी तरह से वर्चस वो कुछ नहीं मिलने वाला भाई और अंत में अच्छी फिल्डिंग बहुत अच्छी थ्रोप है कि सीधा स्टंप्स के ऊपर टीम का खाता खुला एक रन के साथ पावर प्ले के लिए गेन बासी के कप्तान ने फिल्डर्स को आगे किया है बहुत बेहतरीन स्ट्रेड ड्राइव खेला कॉपी बुक स्टाइल में अपनी शुरुआत करिये एक सुरक्षित स्ट्रोप के साथ इस गेंद को ना खेलना ही बहतर समझा एक अच्छा निरने बल्लेबास का इस ओवर की समापती पर बैट्समेन के चेरे पर कुछ खास खुशी नजर नहीं आ रही है गेंद पाजी टीम ने फैसला किया है कि मीडियम पेस का आक्रमंट जारी रखेंगे विकेट के लिए बेकरार और यहां फील्डिंग में कुछ परिवर्तन एक पल से भी कम समय में अपने आपको बॉल के आगे फैका और कर दिखाया किया आप बाउंडरी रोकी है बॉस कुछ समय जादा ले लिया इस फील्डिंग परिवर्तन के लिए फील्डिंग साइड की ओर से थोड़ी आकरामक शैली का प्रदर्शन जोरदार अपील है और बैट्समन अनिश्चित अम्पायर ने कहा सुरक्षित है नॉट आउट ये कैच हो सकता है ओ कैच छोड़ दिया ओ माई गॉड इससे जादा आलिशा नहीं हो सकता अच्छी फील्डिंग का मुझाहरा तेज सीधी थ्रो अतिरिक्त रन बचाए फील्डर ने गें सीधा विक्टो के अंदर बहुत अच्छी डिलिवरी इसको अपना बेसिक गेम खेलना चाहिए और अपनी विकेट नहीं कवानी चाहिए गेंद पाजी टीम ने फैसला किया है कि मीडियम पेस का अक्रम मिडोर आउट फील्ड का सुरक्षा चक्र होगा मजबूत क्योंकि कप्तान ने फील्ड में कुछ परिवर्थन किया है इस जबरदस्ट चक्के के साथ बहुत अच्छी फील्डिंग बैट्समेन को आगे बढ़ने का मौका ही नहीं दिया बल्ले बाज की अच्छी सूजबूज आसानी से एक रन पुरा किया इसे पता है कि एक एक अच्छी रन माइने रखता है मजबूत बाजू ने खूब सूरत थ्रोप है का बेल जोड़ी हवा में लेकिन अंपायर की उंगली नहीं बल्ले बाज सूरक्षित मिड्विकेट फिल्डेर की वोर ड्राइव किया लेक्ट साइट की तरफ लेकिन कोई रन नहीं विस फोटरक शॉट इतना सीधा की तीर भी शर्मा जाए इस जोड़ी के बीच अच्छा ताल मेल लाजवाब रनिंग देखते हैं इनका अंतिम स्पेल क्या करिश्मा करता है अब प्रतिबंद हटने के बाद क्षेत रक्षक बाउंडरीज को रोकने पर जादा ध्यान देंगे जबर्दस्त वील्डिंग और साथ ही एक परफेक्ट थ्रो सीधा स्टम्स के पास इस गेंद पर स्वीप किया नजाकत से ताइब तो खूब लगाई लेकिन क्या घर पहुंचे हम पायर ने गेंद बास्के पक्ष में लिया निर्ने बल्ले बास को जाना होगा है कि पीडर्ज में जा रहे हैं लॉंग ऑफ और लॉंग ऑन के बीच में से उठा कर खेलाए कुछ और रनों के लिए बल्ले बास की गलती फील्डर की खुशी चलिए वापस काश इन फील्डर्ज के पास एक हेलिकॉप्टर होता नहीं तो भाईया ये गेंद रुखने वाली नहीं है बगता है विकेट बचाने के लिए डाइग मारना ही पड़ेगा नोट आउट का हां अमपायर ने नतीजा बल्ले बास के पक्ष में देखते हैं इनका अंतिम स्पेल क्या करिश्मा करता है कुछ समय जादा ले लिया इस फील्डिंग परिवर्तन के लिए क्या गोली की तरह शॉट लगाया है लंबा उचा नजाने कहां गेंद गिरेगी लॉंग उफ और लॉंग उन के वीच में से उठा कर खेलाए कुछ और रनों के लिए गुलेल की भादी बॉल फेंकी सीधा क्रीस पर अच्छा थरो एक फिर बिल्कुल तैयार गेंद को पकड़ने के लिए बढ़िया रनिंग सुरक्षित क्रीस में वापस आए खजब की फूर्ती और तेज थ्रो ये है उम्दाक्षेत रक्षण स्वीप किया फूर्ती से फील्डर ने बॉल को बहुत जल्दी देख लिया मैदान में बहुत शादार प्रयास जोरदार अपील अमपायर प्रभावित नहीं कोई विकेट नहीं और ये बहुत बढ़िया रणिंग बेट्वीन दे विकेट्स पहाड समान लक्षे तो नहीं है लेकिन नहीं मालूम भागे किस से दोस्ती कर बैठे गेंद हवाई यात्रा पर चक्का हो सकता है ये 6 दन दनाती हुई गें जा रही है धरती पर कोई ऐसा नहीं जो इसे रोक पाए स्वीप किया कोई माफी नहीं गेंद बास को इस गेंद पर स्वीप किया नजाकत से एक तप और गेंद बाउंडर के बाहर दन दनाता शॉट शक्ति शालिश शॉट लोंग उन को भी क्लियर कर दिया अउजार ने कहा आउट और जश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट में लगता है बल्ले बास नाखुश स्मिरने से और अब उन्होंने अंपायर के फैसले पर रिव्यू मांगा है अंपायर ने कहा आउट और जश्न का माहौल फिल्डिंग यूनिट में नया बल्ले बास आता हुआ लगता है अपनी टीम के उमीदों पर खरा उत्रेगा अविश्वस निये फिल्डिंग दर्शक भी हैरान लेक्स पिनर ने संभाला एदारो मदार क्या ये कुछ तबदीली ला पाएंगे सही से टाइम नहीं कर पाए गेंद की पिछ पर आया और ओड़ा दिया ओन साइड की तरफ और गेंद गई चार रन के लिए क्या धुआदार शॉट लगाया है अब तो गेंद दर्शकों को ही ढूननी पड़ेगी रचनात मक्तरी की किबल्ले बाजी कमाल है भई यह शॉट आपको किसी भी किताब में नहीं मिलेगा बॉस जो दर्शकों को हो पसंद वही शॉट खेलेंगे छे रन बहुत सुन्दर स्वीप गेंद फील्ड को चीडते हुए निकल गई आगे बड़े और यह शॉट सीधा स्टेंड्स के अंदर जाहिर तोर पे यह नई चीज कोच ने तो नहीं सिखाई होगी यह लगाया बल्ले बाजने सुन्दर स्वीप ओवर को समाप्त किया चौके के साथ गेंद बाज का एक खराब ओवर विकेट पर जमें इन दोनों की काफी अच्छी साज़ेदारी मैदान पर बल्ले बाजी टीम को मिला एक मजबूत विपक्ष लगता है बॉल बाउंडरी तक जाएगी ओ चली गई चार रन दो गर्मा गरम बाउंडरीज लगातार क्या बाउंडरीज की हैट्रिक होगी उठा दिया इसे डीप स्क्वेर की तरफ एक और चौका जेंद बाज में अपने सारे हतियार आजमा लिये हैं लेकिन कुछ काम नहीं कर रहा इस दुनिया में कोई ऐसी क्रिकेट पिच नहीं है जो इस शॉट को रोक सके बैतरी इन पचास रन की साज़ेदारी इस कमाल की जोड़ी द्वारा गेंद को भेजा है हवा के रास्ते से आफसाइट बाउंडर की ओर चार रन के साथ ही ओवर समाप्त हुआ बल्ले बाजिस ओवर से बहुत खुश होंगे बॉलिंग टीम ने स्पिन के महरती को भेजने का फैसला किया है क्या शॉट लगाया बल्ले बाजिस नहीं गेंद की पिछ पर आया और उड़ा दिया ओन साइट की तरफ एक एक रन छोड़ो छे रन से नाता जोड़ो क्या चक्का लगाया है आउट फील्ड बे स्लाइड करते हुए पकड़ी आव विश्वस निये कैड़ नए बल्ले बाज आते हुए इनको टीम प्लैन के मताबिक खेल कर पारी को संभाना होगा गेंद बाज ने बल्ले बाज को बांध कर रखा हुआ है एक रक्षात मक्षेले स्वीप किया कोई माफी नहीं गेंद बास को सूखे को मेली बरसात इस ताजगी भरे चोके के साथ दन दनाती हुई गेंद बाउंडरी में परफेक्ट डिलिवरी और बैट्स बैन पूरी तरह धोका खा गए इसको बेसिक क्रिकट खेलना चाहिए बस अपना नैचरल गेम खेले वान वन वन न तू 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 एपस कीपस बल्ले बाजु ने क्या फूर्ती से दौड लगाई वाकस क्रीज की और डाइब लगाई है क्या यह आउट है क्या समय पर पहुंचे हैं अमपायर ने कहा जी हाँ सुरक्षित है लेक्स पिनर ने संभाला एदारो मदार क्या ये कुछ तबदीली ला पाएंगे और ये चार रन सुन्दर शॉट कद्बो का सही इस्तमाल और ये कैच आउट वील्ड में सही अनुमान के साथ इनको अपनी टीम के लिए टिक कर गेम के अंत खिलना होगा ये है एक जबरदस शॉट सीधा और उचा खेला विदवन सक बल्ले बाजी लगता है गेंट बास को कुछ संदेश देना चाहते हैं पहली गेंट पर ही चौका ये शॉट आपको किसी भी किताब में नहीं मिलेगा बास गेंट बास द्वारा दुर भागे पूंड गलती अंपायर ने बैटिंग टीम के लिए नोबोल करा दी और लगता अब इसे रोकना संभव दो गर्मा गरम बाउंडरीज लगातार क्या बाउंडरीज की हेट्रिक होगी हो रही है बाउंडरीज की बरसा चार रन के साथ ही ओवर समाप्त हुआ क्या अंदाज है जीत के मुकाम तक पहुँचने का इस मुकाबले में ऊच नीच होती रही और अंत में एक विजेता टीम बनी क्या मैच रहा भाई क्या उंदा प्रदर्शन किया है बैट से और इस मैन अव दा मैच अवार्ट पाने के सही हगदार